तो हेलो गाइस, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ बड़े होंगे। गाइस यह है 2023 की newly launch Aprilia S R one sixty. तो गाड़ी के अंदर अब आपको B S six phase two वाला इंजन देखने को मिलता है, ओ बी डी टू का सेंसर मिल जाता है गाड़ी के अंदर। 2023 में इसका प्राइस क्या है, कौन-कौन से फीचर्स इसमें नए आए हैं या कौन से नहीं आए हैं, सारी डिटेल इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। सबसे पहले बात करते हैं गाड़ी के कलर की। तो गाड़ी के अंदर आपको चार कलर देखने को मिल जाते हैं, रेड, ब्लू, ब्लैक और वाइट। ये आपके सामने ब्लैक कलर खड़ा है। तो गाड़ी का जो फ्रंट है वो आप देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट लुक है। मुझे नहीं लगता ऐसा लुक फ्रंट से किसी भी स्कूटी में दिया है अब तक। हेलोजन बल्ब के गाड़ी के अंदर आपको यहाँ पे इंडिकेटर मिल जाते हैं, ग्रे कलर की स्टिकरिंग, इंडियन फ्लैग की भी आपको यहाँ पे ब्रांडिंग मिल जाती है, aprilia की ब्रांडिंग मिलती है। गाड़ी के अंदर आपको एलईडी हेडलैम्प का पूरा सेटअप देखने को मिलता है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, गाड़ी में आपको दो डीआरएल भी दिए जाते हैं, जिसकी विजिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा कमाल की है। गाड़ी का फ्रंट से आपको एरोडायनेमिक शेप मिलता है। यहाँ पे बी ए राइडर की आपको स्टिकरिंग मिलती है। ये गाड़ी स्कूटी होने के बावजूद एक बाइक वाला लुक आपको देती है। 160 एस आर ए आपको यहाँ पे ब्रांडिंग मिल जाती है गाड़ी की साइड पैनल पे देख सकते हो आप। फ्रंट टायर की बात करें तो आपको 120 70 14 का ट्यूबलेस टायर मिलता है 14 इंच के अलॉय व्हील के साथ। 220 एम एम की आपको डिस्प्लेट दी जाती है फ्रंट में। इसके अंदर आपको यहाँ पे फ्रंट फोक टाइप के सस्पेंशन मिलते हैं फ्रंट के अंदर। एक छोटा सा आपको मडगार्ड भी दिया जाता है। सेंटर में आपको टेक्सचर्ड मिलते हैं। इसके फुट स्पेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा मिलता है। 155 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है गाड़ी के अंदर। साइड स्टैंड, मेन स्टैंड दोनों दिए जाते हैं। यहाँ पे aprilia की ब्रांडिंग मिलती है ए थ्री वेल्व, यहाँ पे आप देख सकते हो। एस आर की आपको साइड पैनल पे अच्छा खासा कॉम्बिनेशन मिलता है ब्लैक एंड रेड का। बात करें इस गाड़ी की सीट की, 780 एम एम की आपको सीट हाइट देखने को मिल जाती है। सीट का डिजाइन देख सकते हो आप, काफी ज्यादा यूनिक है। आपको ऐसा लगेगा जैसे डुअल सीट लगी हुई है गाड़ी के अंदर, लेकिन सिंगल सीट है ये। इसमें डिजाइन ऐसा दिया है तो काफी कंफर्टेबल और एडजस्टेबल आपको सीट मिल जाती है। इसके ग्रेवरेल की बात करें तो काफी बड़ा ब्लैक कलर का आपको ग्रेवरेल मिलता है, जिससे आपकी बैक को भी रेस्ट मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हो तो काफी ज्यादा स्टाइलिश आपको ग्रेवल देखने को मिलता है, जो कि हेल्प करता है आपको अच्छे से बैठने में। साइड से देखेंगे इस गाड़ी का लुक तो आपको कुछ इस तरह का दिखेगा, आप देख सकते हो। इस गाड़ी के जो पैसेंजर फुटरेस्ट है वो मेरे को बहुत ज्यादा पसंद आए, क्योंकि अंदर की तरफ फोल्ड हो जाते हैं, जिससे दिक्कत नहीं आती कोई। प्लास्टिक में आपको ये फुटरेस्ट दिए जाते हैं तो काफी ज्यादा यूनिक लगे। आपको कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताना। यहाँ पे देख सकते हो आप स्टिकरिंग लगी हुई है, B S six O B D two आपको मिल जाता है इस गाड़ी के अंदर। और इतनी ज्यादा पावरफुल स्कूटी होने के बावजूद इस गाड़ी में आपको किक का ऑप्शन भी मिल जाता है, तो बेटर ऑप्शन हो जाता है आप लोगों के पास। गाड़ी में आपको एयर फिल्टर की जगह भी मिलती है, इस बॉक्स में एयर फिल्टर लगता है आपका। रियर वाले सस्पेंशन की बात करें तो आपको इसमें मोनोशॉक एब्जॉर्बर टाइप के यहाँ पे सस्पेंशन मिल जाते हैं। पीछे वाले टायर की बात करें तो आपको सेम वही 120 70 14 का ट्यूबलेस टायर मिलता है 14 इंच के अलॉय व्हील के साथ। 140 एम एम के आपको रियर में ड्रम ब्रेक दिए जाते हैं। गाड़ी के इंजन की बात करें तो इसमें आपको 160.03 सीसी का single cylinder air cooled four stroke fuel injected engine देखने को मिल जाता है, जिसमें पावर मिलती है आपको 10.86 एचपी की 7600 आरपीएम पर। टॉर्क मिलता है इसका 11.6 एनएम का 6000 आरपीएम पर। पीक पावर आपको बहुत ही ज़्यादा बेटर मिल जाती है इस गाड़ी में। बात करें इस गाड़ी के रियर सेक्शन की तो टेल लाइट आपको इसमें एक्स शेप में देखने को मिलती है एलईडी में। यहाँ पे आपको एक रिफ्लेक्टर मिलता है छोटा सा, नाइट में आपके जो काम आता है। लाइट मिल जाती है आपको नंबर प्लेट के लिए, नंबर प्लेट के लिए जगह मिलती है आपको। हेलोजन बल्ब के इस गाड़ी में इंडिकेटर दिए जाते हैं। गाड़ी की दूसरी साइड में देखेंगे आप तो पैनल के ऊपर आपको एस आर वन सिक्सटी की यहाँ पे रेड एंड व्हाइट कलर की स्टिकरिंग देखने को मिल जाती है। इसके अलावा आपको कोई भी स्टिकरिंग नहीं मिलती है। इसके साइड पैनल पर ब्लैक और ग्रे कलर का आपको अच्छा खासा कॉम्बिनेशन मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हो पैसेंजर जो फुटरेस्ट है वो अंदर की तरफ फोल्ड है। यहाँ पे गाड़ी के अंदर आपको ब्लैक कलर का साइलेंसर मिलता है। मफलर भी आपको ब्लैक कलर का फाइबर में दिया जाता है। ये पाइप देख रहे हो, पाइप के ऊपर आपको कवर मिलता है प्लास्टिक का, जो कि हार्ड प्लास्टिक दी जाती है आपको, जिससे आपका पैर ना जले। गाड़ी के अंदर आपको फैन दिया जाता है जिससे आपका इंजन ठंडा रहता है। यहाँ से आप अपने इंजन ऑयल को चेक कर सकते हो। इसका जो बूट स्पेस है वो भी आपको सही मिल जाता है। इसमें एक हेलमेट तो आराम से रख ही सकते हो आप लोग। इसके अंदर आपको लाइट भी मिल जाती है देखने को, जो कि नाइट में ज़्यादातर काम आती है। बैटरी आपको यहाँ पे इंस्टॉल की हुई है, प्लस इसका जो पेट्रोल टैंक है वो अंदर ही है, आपको पेट्रोल डलवाने के लिए सीट से उतरना ही पड़ेगा। तो अब बात करते हैं इस गाड़ी के मीटर की। तो यहाँ से इस गाड़ी के इग्निशन को ऑन करते हैं और देखते हैं इसका मीटर। तो गाड़ी के अंदर आपको फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिलता है, जिसमें आपको रेड कलर की यहाँ पे लाइट भी मिलती है इसके अंदर। तो इसके अंदर जो रेड कलर की लाइट है वो किस किस को पसंद है कमेंट जरूर करना, या फिर दूसरी होनी चाहिए थी बताना ज़रूर। तो इसके अंदर आपको फीचर्स कौन से मिलते हैं, इसमें आपको स्पीडोमीटर मिल जाता है, ट्रिप मीटर, ओडोमीटर, क्लॉक का ऑप्शन मिलता है। इस गाड़ी में फ्यूल गॉज मिल जाता है, लो फ्यूल की वार्निंग मिल जाती है, चेक इंजन की light, turn indicator, headlight warning, service reminder, mobile battery level भी आप इस गाड़ी में चेक कर सकते हो। कॉल्स, एसएमएस की आपको इसमें सुविधा मिल जाती है, ट्रिप ए ट्रिप बी का ऑप्शन मिलता है। प्लस इस गाड़ी में आपको हेलमेट की वार्निंग भी दी जाती है। गाड़ी का जो हैंडल बार है वो आप देख सकते हो, डिज़ाइन आपको काफ़ी अच्छा मिलता है, प्लस टेक्सचर्ड भी दिए जाते हैं हैंडल बार के ऊपर। तो लेफ्ट साइड में देखेंगे आप passing, low beam, high beam, three in one आपको यहाँ पे स्विच मिलता है। एक ही स्विच में आपको तीनों ऑप्शन मिलते हैं। इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच आपको नीचे मिल जाता है। राइट साइड में देखेंगे आप तो सिर्फ आपको दो स्विच मिलते हैं, एक मिलता है आपको सेल्फ स्टार्ट का स्विच, प्लस एक मिलता है मोड का, क्योंकि गाड़ी के अंदर आपको मोड के ऑप्शन भी दिए जाते हैं। तो इसका जो ऑन रोड प्राइस है वो भी जान लेते हैं, जो कि दिल्ली का या दिल्ली एनसीआर का प्राइस है ये। अगर आप किसी और सिटी से हो तो वहाँ का एड्रेस मेरे को कमेंट कर देना, वहाँ का नाम मेरे को कमेंट कर देना, मैं वहाँ का प्राइस आपको कमेंट करके बता दूंगा। तो इसका जो प्राइस है वो है एक लाख अट्ठावन हज़ार आठ सौ रुपये, जो कि ऑन रोड प्राइस बता रहा हूँ मैं आपको। टॉप मॉडल है, ई ट्वेंटी वाली गाड़ी है जो कि फिलहाल में ही लॉन्च हुई है। तो गाड़ी और गाड़ी के फीचर्स आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो गाइस लेते हैं अलविदा, मिलते हैं अगली वीडियो में। टेक केयर, जय हिंद।